राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली एन सी आर में मानसून का कहर दिख रहा है। लगातार हो रही बारिश से Minto road bridge under bridge के नीचे का हिस्सा पूरी तरह से पानी से भर गया। वहीं दूसरी तरफ यमुना नदी के जलस्तर में भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है। तो केंद्रीय जल आयोग के मुताबिक मंगलवार तक यमुना नदी का जलस्तर खतरे के निशान को पार कर सकता है। क्या होगा दिल्ली वालों के दिल वालों की शहर की स्थिति, स्पेशल रिपोर्ट देखते हैं।
भारी बारिश के चलते दिल्ली का हाल बेहाल हो गया। राजधानी के कई हिस्सों में सड़कें बारिश के पानी में डूब गई है। इसके अलावा कई सांसदों के बंगलों के अंदर भी बारिश का पानी भर गया है। इस बारिश में डूबने वाली Minto road bridge underpass bridge के नीचे भी पानी भर गया है। फिलहाल एहतियातन मिंटो ब्रिज को बंद कर दिया गया है। ब्रिज के पास ट्रैफिक पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। राजधानी में यमुना के जलस्तर में भी तेजी से इजाफा हो रहा है। पुराने लोहे के पुल के पास यमुना का स्तर के निशान कुछ मीटर ही नीचे बह रही है। केंद्रीय जल आयोग के मुताबिक दिल्ली में यमुना नदी में जलस्तर बढ़ रहा है और मंगलवार को इसके खतरे के निशान दो सौ पाँच प्रतिशत तैंतीस मीटर को पार करने की आशंका है। सी डब्ल्यू सी के बाढ़ निगरानी पोर्टल के अनुसार रविवार को दोपहर एक बजे पुराने रेलवे ब्रिज पर यमुना का जलस्तर दो सौ तीन प्रतिशत अठारह मीटर था। चेतावनी स्तर दो सौ चार प्रतिशत पाँच मीटर है। दिल्ली में नदी के पास के निचले इलाकों को बाढ़ के प्रति संवेदनशील माना जाता है और यहाँ लगभग सैंतीस हजार लोग रहते हैं। कई इलाकों में घरों के अंदर भी पानी घुस गए हैं। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली एन सी आर में ये बारिश अगले दो दिन और जारी रह सकती है। राजधानी में बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। Bureau report, G S.